हेलो दोस्तों, Y Express में आपका स्वागत है। दोस्तों, जो भी हम लोग प्रदर्शन कर रहे हैं एनटीपीसी के रिजल्ट को लेकर या ग्रुप डी में CBT2 को लेकर, ये सरकार के पास बातें जा रही है दोस्तों। इसीलिए उन्होंने एक सूचना जारी किया है और रेलवे भर्ती बोर्ड ने। क्या कहा है दोस्तों, इसको बारे में हम लोग अभी बात करेंगे उस सूचना में। देखिए दोस्तों, हम लोग अगर प्रदर्शन कर रहे हैं, हम लोग आंदोलन कर रहे हैं, तो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं दोस्तों। अगर उन्होंने गलती किया है इसलिए हम कर रहे हैं प्रदर्शन दोस्तों। तो ऐसे में उन्होंने सूचना जारी कर क्या बताया है, इसके बारे में हम अभी बात करेंगे दोस्तों। साथ ही आप लोगों से मेरा निवेदन है कि आप लोग प्रदर्शन करें, लेकिन शांतिपूर्ण ढंग से करें। अ, कहने का मतलब है दोस्तों, कोई भी सरकारी संपत्ति को हम लोग नुकसान नहीं करेंगे दोस्तों। आंदोलन करना तो हमारा अधिकार है और हम करेंगे दोस्तों। अगर कुछ गलत होगा हमारे साथ तो हम लोग आंदोलन करेंगे, लेकिन हम लोगों को अपने मर्यादा में भी रहना है दोस्तों। देखिए, रेलवे भर्ती बोर्ड ने जो नोटिस निकाला है उसमें कहा है कि उसको पता चला है कि रेलवे की जो संपत्ति है उसको नुकसान पहुंचाया जा रहा है, ट्रेन को रोका जा रहा है। ऐसे अगर, अ, जो भी ऐसे कर रहे हैं, ऐसा काम कर रहे हैं, उनको सीसीटीवी कैमरे या फिर किसी भी तरह से कोई भी वीडियो को जांच कराया जाएगा। अगर वो दोषी पाया जाता है तो उसको रेलवे की नौकरी से हमेशा के लिए निष्कासित कर दिया जाएगा, यानी कभी भी आप रेलवे में नौकरी नहीं कर सकते हैं दोस्तों। साथ ही अपने आप को वो आरआरबी यानी रेलवे भर्ती बोर्ड ने बहुत ही अच्छा बताया है कि हमने जो रिजल्ट निकाला है वो बहुत ही बेहतर ढंग से निकाला है और इसमें कोई गड़बड़ी नहीं हुआ है। और साथ में उन्होंने स्टूडेंट को ये सलाह भी दिया है कि कृपया आप, अ, ऐसे किसी के बातों में ना आए जो अपने स्वार्थ के लिए ये सब करवा रहा है, ठीक है। उसका कहने का मतलब था दोस्तों, टीचर या फिर जो भी आरआरबी के खिलाफ बातें कर रहा है, जो भी एनटीपीसी रिजल्ट को लेकर बातें कर रहा है, उसको उन्होंने ये सलाह भी दी है जो स्टूडेंट है उसको कि इसके बातों में ना आए दोस्तों। अगर प्रदर्शन जो भी हो रहा है दोस्तों, अगर सरकार के पास गया है तो सरकार के पास ये भी गया होगा दोस्तों कि पुलिस ने भी पत्थरबाजी की है। साथ ही ये दिशा निर्देश पुलिस को भी देना चाहिए कि कृपया पत्थरबाजी नहीं करें। ऐसा कौन सा पुलिस है जो कि पत्थरबाजी करता है, पत्थर से मारता है? आपके पास डंडा है, आप आंसू गैस छोड़ रहे हैं, इसके बावजूद आप पत्थर से मार रहे हैं। एक मीडिया वाला था दोस्तों, उसका मोबाइल तोड़ा गया और उसको भी मारा गया और वो लाइव था उस समय। आप भी वो वीडियो जाकर देख सकते हैं दोस्तों।
तो आरआरबी ने ये सारे बातें बताई है, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया है दोस्तों कि आरआरबी एनटीपीसी का रिवाइज रिजल्ट आउट होगा, सीबीटी ख़त्म होगा, इसके बारे में कोई भी बात नहीं किया है। लेकिन हम लोग जो आंदोलन कर रहे हैं उसके बारे में उन्होंने बात किया है दोस्तों। तो दोस्तों हम लोगों को वीडियो शेयर करते जाना है, जो भी हमारे पास आता है वो वीडियो को हमको शेयर करना है और हम लोग को शांतिपूर्ण ढंग से आंदोलन करना है दोस्तों। और ये हक हम लड़कर लेंगे, अगर वो नहीं दिया तो हम लड़कर लेंगे दोस्तों।